नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल BHAGWAN LOK पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें।
दोस्तों, bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi के आशीर्वाद से 8 दिसंबर दिन शुक्रवार उत्पन्ना एकादशी के दिन बना दिव्या दुर्लभ महाशुभ संयोग, महालक्ष्मी योग, सर्वार्थ सिद्धि योग और राज्य योग और धन योग से अब 12 राशियों में से 6 राशियां होंगी धनवान मालामाल। आपको बता दें, इस बार जो उत्पन्ना एकादशी 8 दिसंबर को पड़ रही है, बहुत ही दुर्लभ संयोग में है। स्वयं bhagwan Vishnu जी और Mata Lakshmi की कृपा 12 राशियों में से 6 राशि वालों पर बरसने वाली है। जीवन के सभी दुख, दर्द, संकट, कष्ट है, उन सभी से छुटकारा मिलने वाला है। अब इन 6 राशि वालों के घर स्वयं bhagwan Vishnu Mata Lakshmi पधारने वाले हैं, जिससे इन 6 राशि वालों के जीवन के जो भी दुख, दर्द, संकट, कष्ट है, वे सब अब दूर होने वाले हैं। और अब इन 6 राशि वालों के जीवन में bhagwan Vishnu जी Mata Lakshmi की कृपा से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे अब इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। तो दोस्तों, कौन कौन सी वो खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां हैं जिन पर bhagwan Vishnu जी Mata Lakshmi की कृपा बरसने वाली है इस बार उत्पन्ना एकादशी के दिन यानी 8 दिसंबर को इस वीडियो में वही बताएंगे, उन्हीं 6 राशियों के बारे में विस्तार पूर्वक बताएंगे कि किस प्रकार इन 6 राशि वालों का भाग्य चमकने वाला है, इनकी सोई हुई किस्मत जागने वाली है। 8 दिसंबर दिन शुक्रवार को उत्पन्ना एकादशी के दिन। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है इन 6 राशि वालों के लिए। तो दोस्तों, पूरा वीडियो देखना, कौन कौन सी 6 राशियां हैं, उन्हीं 6 राशियों के बारे में बताएंगे विस्तार से। दोस्तों, वीडियो शुरू करें। सबसे पहले bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi जी के इस वीडियो को एक लाइक अवश्य कर देना और कमेंट्स बॉक्स में सच्चे दिल से जय श्री विष्णु जय Mata Lakshmi जरूर लिख देना, जिससे कि bhagwan Vishnu जी और Mata Lakshmi जी की कृपा आपको प्राप्त हो सके। दोस्तों को आपको बताना चाहूंगा कि मार्ग शीर्ष यानी कि अगहन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को उत्पन्ना एकादशी के नाम से जाना जाता है। सभी एकादशियों की तरह उत्पन्ना एकादशी श्री हरि विष्णु जी को समर्पित है, bhagwan Vishnu जी को समर्पित है। ये एकादशी बहुत ही खास मानी जाती है। इस एकादशी के व्रत करने से व्यक्ति को पिछले जन्मों के पाप का नाश हो जाता है और उसे मुक्ति मिलती है। उत्पन्ना एकादशी के दिन व्रत रखकर विधि विधान से पूजा करने पर जगत के पालनहार की असीम कृपा व्यक्ति को प्राप्त हो जाती है। इस दिन व्रत करने से bhagwan Vishnu जी के साथ साथ धन की देवी Mata Lakshmi भी प्रसन्न हो जाती है। आपको बता दें कि इस बार उत्पन्ना एकादशी 8 दिसंबर दिन शुक्रवार को है। और दोस्तों बता दें, शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी को समर्पित है। तो सोचिए कि कितना दुर्लभ संयोग में इस बार उत्पन्ना एकादशी है। तो आप bhagwan Vishnu जी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, मतलब मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, तो दोस्तों इस दिन संभव हो सके तो सुबह उठकर व्रत का संकल्प लें, स्नान आदि से निर्वस्त्र हो जाए और इसके बाद धूप दीप नैवेद्य आदि सोलह सामग्री से bhagwan Vishnu जी के साथ साथ माता लक्ष्मी की पूजा करें और खास तौर पर शाम के समय तुलसी के समक्ष घी का दीपक जरूर जलाएं शाम के समय। और इस दिन आप रात में भी bhagwan Vishnu जी माता लक्ष्मी का भजन करना चाहिए, कीर्तन करना चाहिए और व्रत की समाप्ति पर श्री हरि विष्णु जी और माता लक्ष्मी से आपको प्रार्थना मांगनी चाहिए, क्षमा मांगनी चाहिए कि जाने अनजाने में जो भी भूल चूक पाप हो गए हो उससे आपको क्षमा याचना हो, मतलब कि माफी मांगी, क्षमा मांगी। यकीन मानिए सभी आपके पाप जाने अनजाने में जो भी हो गए हैं वे माफ हो जाइए। और यह प्रण ले कि आगे जीवन में कोई ऐसा कार्य न करें जिससे आपको क्षति पहुंचे या फिर ये पाप के समान हो। यह संकल्प आपको लेना है। तो देखिए आपके जीवन में bhagwan Vishnu की मतलब लक्ष्मी की कृपा बरसे। और दोस्तों इस दिन आपको किसी ब्राह्मण को अपनी यथाशक्ति सामर्थ्य अनुसार दान दे, अन्न धन वस्त्र जो भी बने कुछ न कुछ दान धर्म के कर्म जरूर करें। ब्राह्मण को, किसी जरूरतमंद व्यक्ति को कुछ ना कुछ जरूर, आप जो भी आपसे बने अन्न दान, आपको बहुत लाभ होगा। bhagwan Vishnu जी माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। bhagwan Vishnu और माता लक्ष्मी आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाली यह उत्पन्न एकादशी बहुत ही दुर्लभ योग में है। ये मान लें, यथाशक्ति सामर्थ्य के अनुसार अन्नदान वस्त्रदान जरूर करें, आपको bhagwan Vishnu माता लक्ष्मी कृपा प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों बात कर लेते हैं उन छह भाग्यशाली राशियों के बारे में जिन पर bhagwan Vishnu जी माता लक्ष्मी की कृपा बरसने वाली है। आठ दिसंबर यानी कि उत्पन्ना एकादशी के दिन ये छह राशि वाले करोड़पति बनेंगे, मालामाल बनेंगे, बहुत बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। कौन कौन सी वो खुशनसीब और भाग्यशाली छह राशियां हैं दोस्तों। आजकल की दुनिया में मनुष्य के लिए पैसा बहुत ही जरूरी चीज हो गई है। बिना पैसे के मनुष्य कोई भी कार्य करने में समक्ष नहीं हो पाता है। यदि किसी भी कार्य की शुरुआत की जाती है तो उसमें धन की आवश्यकता जरूर पड़ती है। बिना धन के कोई भी कार्य संपन्न हो ही नहीं पाता। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके जीवन में धन की कभी भी कोई कमी ना हो, वह अपना जीवन सुख वैभव के साथ व्यतीत करना चाहता है, जिसके लिए वह दिन रात कड़ी मेहनत भी करता है, जिससे वह बहुत सारा धन अर्जित कर सके। परंतु इतनी मेहनत करने के बावजूद भी मनुष्य को सफलता प्राप्त नहीं हो पाती।
और वो सोच में पड़ जाता है कि इतनी मेहनत करने के बावजूद भी सफलता हासिल क्यों नहीं हो पाई। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मनुष्य को मेहनत करने के साथ साथ उसकी किस्मत भी उसके साथ होनी चाहिए, क्योंकि यदि किस्मत साथ ना दे तो मनुष्य को जीवन में सफलता नहीं मिल पाती, और यदि किस्मत साथ दे तो मनुष्य अपनी कम मेहनत में ही अपनी इच्छा अनुसार सफलता प्राप्त कर सकता है। उसको सभी सुख वैभव की वस्तुएं प्राप्त हो जाती है। हिंदू धर्म में ग्रह नक्षत्रों और राशियों को बहुत ज्यादा महत्व दिया जाता है। यदि ग्रहों या फिर किसी नक्षत्र पर भी छोटा या बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है तो इसका सीधा असर व्यक्ति के जीवन पर भी देखने को मिलता है। कुछ लोगों पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है तो वहीं कुछ लोगों पर इसका बुरा समय के साथ साथ व्यक्ति को उसके जीवन में बहुत से बदलाव देखने को मिलते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राशियों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिनकी सोई हुई किस्मत अब भगवान श्री हरि विष्णु और Mata Lakshmi के आशीर्वाद से चमकने वाली है और इन राशि वालों के जीवन के अच्छे दिनों की शुरुआत होने वाली है। दोस्तों, इन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से बात करें तो पहली राशि की तो पहली राशि है मकर राशि वालों को बता दें कि Mata Lakshmi और bhagwan Vishnu जी आपके ऊपर बहुत मेहरबान रहे और इनके आशीर्वाद से आपके जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi की कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेगी, जिसकी वजह से आप जिस भी कार्य में आप सफलता प्राप्त करना चाहते हैं वे कार्य आपके लिए सफल होंगे। सालों साल से रुके हुए कार्य अब सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वह पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है। आप अपने सभी कर्जों से मुक्ति पाने में कामयाब भी रहेंगे। आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनी रहेगी। व्यापार में अचानक धन लाभ होगा और सुख शांति का वातावरण आपके घर पर बना हुआ रहेगा। साथ ही साथ मकर राशि वालों, आपके ऊपर bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi की कृपा सदैव बनी रहेगी। हालांकि इस राशि के लोग अपने उग्र स्वभाव पर थोड़ा संयम रखें, आपके लिए अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, इस लिस्ट में अगली राशि की बात करें तो अगली राशि है मेष राशि। मेष राशि वालों को बता दें कि इस समय शुभ महासंयोग से Mata Lakshmi और bhagwan Vishnu की कृपा से आपको अब लाभदायक स्थितियां देखने को मिल सकती हैं। आपके लिए ये समय में अब लाभदायक स्थितियां बनी हुई हैं। आपके लिए धन लाभ के अच्छे योग बनते दिखाई दे रहे हैं। आपको अपने भविष्य के लिए जो योजनाएं अपने बनाए रखी हैं वे योजनाएं सफल होंगी और उन पर कार्य करने का समय भी आ गया है, उन पर अमल करें, सफलता आपके हाथ लगेंगी। साथ ही साथ अब आपको कई बड़े फायदे देखने को मिलेंगे।
व्यवसाय के नए रास्ते बनते नजर आएंगे। जो व्यक्ति नौकरी पेशा वाले हैं उनको पद में उन्नति मिलेगी और उच्च अधिकारियों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही साथ समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। साथ ही साथ संतान प्राप्ति के इच्छुक लोगों को संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा। माता पिता का आशीर्वाद आपको बड़ी ऊंचाइयों पर लेकर जाएगा। दोस्तों, मेष राशि वालों पर Mata Lakshmi और bhagwan Vishnu जी के आशीर्वाद से समय आपके लिए अनुकूल है। समय का भरपूर लाभ उठाएं। इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वे खुशनसीब और भाग्यशाली राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi के आशीर्वाद से अब इस समय खुशियों की सौगात लेकर आया है। जी हां दोस्तों, और ये आपके लिए बहुत ही लाभदायक समय सिद्ध होगा। परिवार में सुख शांति आएगी, आपके समस्त कार्य उस समय पर पूरे हो जाएंगे। जीवन साथी से प्रेम बढ़ेगा। संतान पक्ष से कोई बड़ी खुशखबरी मिलने से मन आपका बहुत प्रसन्न रहेगा। bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi की अपार कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेगी, जिसकी वजह से आपके घर परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा। परिवार में कुछ नई चीजों का आगमन भी हो सकता है, जिसकी वजह से आपके घर परिवार में सुख शांति का वातावरण रहेगा। साथ ही साथ जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा देखने को मिलेगा। नौकरी पेशा के लोगों को नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi की कृपा से समय आपके लिए कन्या राशि वालों बहुत ही लाभदायक रहने वाला है। दोस्तों, अब बात करें अगली भाग्यशाली राशि की, तो वह राशि है मीन राशि। जी हां दोस्तों, मीन राशि वालों पर bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi जी अत्यंत मेहरबान है। bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi जी की अत्यधिक कृपा आपके ऊपर बन रही है। मीन राशि वालों भगवान श्री हरि विष्णु और Mata Lakshmi का नाम लेकर कोई भी कार्य शुरू करेंगे, कोई नया बिजनेस शुरू करेंगे, आपको उसमें अवश्य ही बड़ी सफलता प्राप्त होगी। साथ ही साथ आप सामाजिक रूप से अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब होंगे। साथ ही साथ छात्रों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में प्रगति के योग्य बन रहे हैं। परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। या दोस्तों, कहना गलत नहीं होगा, मीन राशि वालों अब आपको वे सभी खुशियां प्राप्त होंगी जिनके आप हकदार हैं। bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi की कृपा से आपको अब अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की, तो वह राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले लोगों को बता दें कि bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi की कृपा से आपके लिए बहुत ही शुभ महासंयोग का निर्माण हो रहा है। दोस्तों, कुंभ राशि के लोगों के कार्य और विचारों में एक और शांति रहेंगी। आप लगातार सफलता के नए नए कीर्तिमान स्थापित करते हुए अपनी अलग पहचान बनाने में सफलता हासिल करेंगे। आपके जो भी रुके हुए कार्य है वे कार्य सफल होंगे।
दोस्तों, आपको बता दें, आपको असीमित धन लाभ प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं। व्यवसाय में भारी धन लाभ आपको प्राप्त होगा। आप जल्द से जल्द कोई नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं, जिससे आपके घर परिवार में खुशियां बनी रहेंगी। bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi की कृपा से कुंभ राशि वालों समय आपके लिए बेहद अनुकूल है। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं। bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनी रहेगी और घर परिवार में खुशियां आएंगी। दोस्तों, बात करें अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की, तो वह राशि है तुला राशि। तुला राशि वाले लोगों को बता दें कि आपके ऊपर bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi की अपार कृपा दृष्टि बन रही है, जिसकी वजह से आपको अत्यंत भारी धन लाभ प्राप्ति होने की संभावना है। साथ ही साथ इस राशि के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी करते हैं उनको पद में तरक्की मिलेगी और साथ ही साथ वेतन वृद्धि के भी योग है। जो लोग विदेश में नौकरी करना चाहते हैं या विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको इसमें सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। दोस्तों, इस राशि के लोगों की आय में वृद्धि होगी। जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उनको संतान प्राप्ति का भी सुख अवश्य ही प्राप्त होने वाला है। साथ ही साथ आपका प्रेम जीवन, दाम्पत्य जीवन, वैवाहिक जीवन बहुत ही खुशमय और आनंद रहने वाला है। दोस्तों, बता दें कि bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi के आशीर्वाद से तुला राशि वालों समय पूर्णता आपके पक्ष में है। जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे वे सभी कार्य आपके अवश्य ही सफल होंगे। इस समय का आप भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से आप ना जाने दें। दोस्तों, अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि के बारे में बात करने से पहले अगर आपने अभी तक दा vastu Shastra चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली खुशनसीब भाग्यशाली राशि है वह राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले लोगों को बता दें कि bhagwan Vishnu और Mata Lakshmi की विशेष कृपा आपके लिए बहुत ही अच्छा समय लेकर आने वाली है। दोस्तों, आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। उसमें आपको इस समय नए अवसर की तलाश है तो वह भी अवसर प्राप्त होगा, जिसकी वजह से आपके जो भी कार्य हैं वे सफल होते चले जाएंगे। आय के साधनों में वृद्धि होगी। साथ ही साथ यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वह योजना भी आपकी अवश्य सफल होगी। वृषभ राशि वाले लोगों, आपके लिए धन लाभ के लिए अनेकों अवसर प्राप्त भी होने वाले हैं। यूं कहें कि धन लाभ प्राप्ति की अब आपके लिए अनेक योग हैं। स्वयं Mata Lakshmi और bhagwan Vishnu जी के आशीर्वाद से इस समय आपके लिए अनुकूल है। आप लोगों को बता दें कि आपके परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। साथ ही साथ कारोबार में वृद्धि होगी। सामाजिक क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी। अचानक से धन प्राप्ति आपको होने वाली है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी।